फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें। करवा चौथ के दिन आखिर मिट्टी के करवे से ही क्यों की जाती है पूजा? करवा चौथ को कहीं जगह कर्क चतुर्थी के नाम से ही जाना जाता है। कर्क यानी मिट्टी से बना हुआ पात्र जिससे चंद्रमा जी को अर्क लगता है। करवा चौथ के दिन मिट्टी से बने हुए करवे से ही चंद्रमा जी को अर्क लगता है, इस बात का पूरा ध्यान रखें। करवा चौथ के दिन मिट्टी के करवे से ही चंद्र भगवान को अर्क लगता है और मिट्टी के करवे से ही पूजा होती है। और मिट्टी का करवा एक बार ही यूज होता है, तो आप पूजा करने के बाद किसी सुहागन महिला को दे सकते हैं, आप घर में सजावट के लिए यूज कर सकते हैं। और अगर आप संभाल नहीं सकते हैं तो आप विसर्जन कर सकते हैं। तो इस तरह से करवे के बारे में मैंने आपको जानकारी दी है। शास्त्रों के अनुसार मैंने आपको जानकारी दी है, मिट्टी के करवे से ही पूजा होती आई है करवा चौथ की। और वैसे आजकल के फैशन के दौर में बहुत सारे जो करवे हैं मार्केट में मिलते हैं, हर बार लाने की तकलीफ़ होती है। जो कोई बाहर रहते हैं वहाँ मिट्टी के करवे मिलते नहीं हैं, तो उसी कारण से जो है वो अलग अलग धातु के करवे लाते हैं, तो उनकी मजबूरी है। और हम तो राजस्थान में अगर रहते हैं तो हम हर साल नए करवे ला सकते हैं मिट्टी के, और उनको हम घर में सजावट के लिए भी रख सकते हैं या किसी को दे भी सकते हैं। अगर आप मिट्टी के करवे से पूजा कर रहे हैं तो आपको हर साल दो करवे लाने होंगे। एक करवे से हम पूजा करते हैं जिनको चंद्रमा जी को अर्घ लगता है, और एक करवा हम माँ पार्वती के लिए रखते हैं। तो इस तरह से दो करवे होते हैं और यही करवे के बारे में मैंने जानकारी दी है। और कहीं जगह करवे में ये जो दी गई वे टोडी, इसमें जो है सीख भी डाला जाता है। यहाँ पे हमारे यहाँ नहीं मिलते हैं, कहीं जगह ये भी रिवाज होता है। तो बस इस तरह से करवे की जानकारी मैंने आपके साथ की है शेयर। करवे के बाद में बात आती है करवा माँ के पोस्टर की। तो मुझे कमेंट आते हैं कि क्या हर साल हम उसी पोस्टर से पूजा कर सकते हैं, तो उसके बारे में मैं कुछ आपको जानकारी दूंगी। हर साल अगर आपके पास पोस्टर की तस्वीर बनी हुई है तो आप उसकी पूजा कर सकते हैं। और अगर इस तरह का आप पोस्टर लाएं तो ये तो कहीं से भी फट जाता है और जल भी जाता है। तो इस तरह का अगर पोस्टर है और बिल्कुल आपके पास न्यू है, कोई भी दाग लगा हुआ नहीं है, तो आप हर साल उसकी पूजा कर सकते हैं। और अगर आपके कहीं से भी फटा हुआ और जला हुआ पोस्टर है तो आप ऐसे यूज नहीं कर सकते। अगर आप हर साल नया पोस्टर नहीं ला सकते तो कहीं बाहर रहते हैं तो आपको इसकी तस्वीर बनानी होगी और फिर हर साल आप इसकी पूजा कर सकते हैं। नहीं तो आप हर साल न्यू ला के ही पूजा करें। और उसके बाद बात आती है छन्नी और जो थाली हम सजावट की लाते हैं उसकी।
छन्नी में दीपक रख के हम पूजा करते हैं और कहीं जगह से जल जाती है तो अगर आपकी छन्नी जली हुई है तो आप हर साल दूसरी नई ला के ही पूजा करें और अगर आपके छन्नी एकदम जली हुई नहीं है और अच्छी है तो आप हर साल वो छन्नी से ही पूजा कर सकते हैं। तो इस तरह से छन्नी की जानकारी भी मैंने दी है और Karve की भी दे दी है। अगर आपको और कुछ जानकारी चाहिए तो आप मेरे चैनल पे कमेंट कर सकते हैं और मेरे चैनल पे पूजा विधि के वीडियो हैं वो भी देख सकते हैं। तो बस फ्रेंड्स, अभी मैं अपना वीडियो कर रही हूँ एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.